जरा उनको पूछिए, स्वामीनाथन कमीशन ने 2007 में कांग्रेस पार्टी की सरकार को रिपोर्ट दिया था और उनको कहा था कि किसान इसका जो लागत लगती है डेढ़ गुना एमएसपी होना चाहिए। अगर 2007 में ये नामदार की सरकार ने, ये रिमोट कंट्रोल वाली सरकार ने स्वामीनाथन कमीशन का रिपोर्ट का अमल किया होता, किसान को लागत का डेढ़ गुना उसकी पैदावार पर दिया होता, तो आज मेरे देश का एक भी किसान कर्ज के बोझ में डूबा नहीं होता। अगर किसान को कर्ज हुआ है तो नामदार तुम्हारी सरकार के पापों के कारण हुआ है। ये आपकी रिमोट कंट्रोल वाली सरकार के पापों के कारण हुआ है। आपने जो काम नहीं किया, हम आए, ये हमारी हिम्मत है। हमने स्वामीनाथन कमीशन लागू किया, लागत का डेढ़ गुना किसान को देना शुरू कर दिया। भाइयों बहनों, किसान को कर्ज से बचाना ये हमारा काम है। आप जरा बताइए नामदार, जब आपकी सरकार चलती थी तब आप किसानों से पंद्रह सोलह परसेंट कर्ज पर ब्याज लेते थे कि नहीं लेते थे? किसान पर कर्ज पर और कर्ज करने का, मजबूर करने का पाप आप करते थे कि नहीं करते थे? मैं शिवराज जी की सरकार को अभिनंदन देता हूं कि कांग्रेस के राज में किसानों को पंद्रह सोलह परसेंट ब्याज से कर्ज लेना पड़ता था, शिवराज जी ने जीरो परसेंट से किसानों को कर्ज देने का चालू किया। किसान कर्जवान न बने, ये काम हम करते हैं। लेकिन भाइयों बहनों, ये झूठ बोलना, गुमराह करना, इन्हीं कामों को लेकर के चल रहे हैं। भाइयों बहनों, आज हमने इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, बिजली के बिना जीवन संभव नहीं है। जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, शिवराज जी की सरकार बनी, उसके पहले जब दिग्गी राजा यहां थे, कांग्रेस यहां सरकार थी, पचपन साल राज किया था। पचपन साल में मध्य प्रदेश में बिजली का उत्पादन होता था दो हजार नौ सौ मेगावाट, तीन हजार मेगावाट भी नहीं, दो हजार नौ सौ मेगावाट होता था। पचपन साल में कितना? पचपन साल में कितना?
तीन हजार मेगावाट मान लो, पचपन साल में तीन हजार मेगावाट। पंद्रह साल में भाजपा और शिवराज जी की सरकार ने अठारह हजार मेगावाट बिजली ये मध्य प्रदेश में उत्पादन करके दिखा दी।